प्यारे बच्चों एक बार फिर आप सभी का मोबाइल पाठशाला में स्वागत है आज हम करेंगे एक्सेसाइज 1.5 का बेसिक यानिके एक्सेसाइज 1.5 को समझने में आसानी हो उससे पहले थोड़ा सा 1.5 के बारे में उसका बेसिक कॉंसेट समझते हैं है क्या में परिमे संख्या और परिमे संख्या के बीच में विभिन परतार की संक्रिया दी हुई है और हमें यह बताना है कि जो बनेगा जो अंसर आएगा वो कैसी संख्या होगी वो परिमे संख्या होगी या फिर परिमे संख्या होगी इसको अच्छे तरीके से समझने से पहले हम वास्तविक संख्याओं पर हमारे जो चार मुख्या उपरेशन होती है चार हमारी बेसिक हैसंख्याओं होती है जो ओड़ घटा गुना और भाग उसको समस्तिया पर ले देखो प्यार विच्छा हमारे पास जो वास्तविक संख्याओं होती है जो हमारे पास वास्तविक संख और प्रिमे संख्या होगा जो वास्तिरिक संख्या होती है वो प्रिमे संख्या होगा अब यानिके कोई भी वास्तितिक संख्या या तो वो परिमे संख्या होगी या फिर वो ऐ परिमे संख्या होगी अब हमने को तीन केसिज बढ़ते हैं हमारे कास पहले बात करते हैं जब हम दो परिमे संख्या का जोड़ करते हैं दो परिमे संख्याओं का जोड़ जब हम दो परिमे संख्याओं का जोड़ करेंगे अब देखो हम कोई भी परिमे संख्या लेले एक तो दो लेली और एक तीन बटा दो लेली तो कुछ भी करने इसको जोड़ करने के बाद अंसर लेक परिमे संख्याई आने ठीक इसी तरह से अगर हम दो परिमेशन क्या हों का घटाव करें उनको घटाए तो भी हमारे पास जो अंसर आएगा वो परिमेशन क्या ही आएगा अब देखो आप माइनस दो य भी एक परिमेशन क्या हमारे पास अंसर कितना आगया यह भी एक परिमेशन क्या है तीन बटा दो माइनस चार बटा पांच कुछ भी बनेगा तो आइसे तरह से दो परिमेशन क्या हों की गुना दो परिमेशन्ख्याओं की गुना या गुनन जब दो परिमेशन्ख्याओं की गुना करेंगे तो अंसर वो भी क्या आएगा एक परिमेशन्ख्या ही आएगा दो परिमेशन्ख्याओं की गुना भी एक परिमेशन्ख्या ही आएगी ठीक इसी तरह से दो परिमेश संख्याओं का भाग भाग बने को यह बात ध्यार रखने हैं आपको कि बटे में जीरो लाओ बस गुणा गदे को कुछ भी लेलो आप तो गुणा की अगर हम बात करें तो दो गुणा तीन लेंगे तो कितना है गचे यह भी परिमे यह भी परि कुछ भी मने तो जो अंसर मने गा हूँ मों क्या मने गा एक परिमे संख्या फी बले अब भाग के बारेऑं देखते हैं कि जब के प्रेए संख्या को एक परिमे संख्या को तो दूसरी परिमेश संख्या से दूसरी परिमेशन्ख्या हो गें कि को को छोड़ सो जिंड़ी की बाग किया जाता है जब न्यों सभूषान दूसरी परिमेशन्ख्या से भाग किया जाता है तो जो इनसर आएगा वह भीstat में खूर कहां और देखो तीन इकारिमेर्शन क्या तो इसको भाग करेंगे तो यह परिमेर संक्षाइं जयंकि प्यारे बच्चो परिमेर्शन क्या जोड़कर लें गटती जोड़कर ले चाहे उनकी गुणा कर ले चाहे उनकी भाग कर ले हमें जो अंसर मिलेगा वो क्या मिलेगा एक परिमेशंख्या ही मिलेगा लेकिन अगर हम बात करें ऐ परिमेशंख्याओं की तो दो ऐ परिमेशंख्याओं का अगर जोड करें गुणा करें घटा करें या भाग करें तो कोई जियूरी नहीं है कि अंसर हमारे पास एप्रिमेशन ख्याई आये तो यह बात सही होगी कि चाहे प्लस कर ले चाहे माइनस कर ले चाहे गुणा कर ले और चाहे भाग कर ले तो जो अंसर आएगा वो प्रिमेशन ख्याई होगा लेकिन एप्रिमेशन ख्याऊं के बारे में यह बात सही नहीं है दो एक प्रिमे कियाओं का जौड चौशा है कोई जरूरी है नहीं कि यह प्रिमे संख्या यह थो नहीं है दूसरी वर्गमुल दोहा पुण है और यह वर्बून करता है जैना है क्ट symbolism नहीं दूसरी वर्बून दो जब इनको गुवां तॉसरी जब इनको गुरह किया और गुझा हमारे पास क्लिका, तो कुछ क्लिक है और दो कुछ भी की वर्गमुल से भाग कर ढूं तो यह भी एकunyaन क्या आया चिर्को ना तो घटा ना भाग कुछ भी ए It क्षग गटा है प्रिमेसन क्या नहीं आया तो आपन क्या की गटा गटा गुना और भाग Stan वहाग हो जरूरें नहीं के अभी साथ परिमेसन उब यह करें इसा नहीं है उनका जोड़ Mall गुनावर भाग परिमेशन खया यहां पर मने एक एक अंपल नहीं लिया अभी वैं उसको थोड़ी देर मिलेता हूं थोड़ी देर बाद उसका प्लस आवड में भात करते हैं अब तीसरा हमारा हमारे पास क्या केस मनता है कि एक तो हमारे पास परिमेशन है जिसको हमने P ले लिया और एक प्रिवेशन क्या है R एक प्रिवेशन क्या P ले ली और एक प्रिवेशन क्या P और प्रिवेशन क्या R यानिके यहां पे R पलस P R – P और बटे पी यह क्या होने ही यानि कि एक तो परिवेशन क्या है और एक अपरिवेशन क्या है परिवेशन क्या को पी लिखा अपरिवेशन क्या को आर लिखा तो जो दो एक परिमे एक परिमे और एक अपरिमे को जोड़ेंगे एक परिमे और एक आपरिमे को गटाएंगे एक परिमे और एक आपरिमे की गुणा करेंगे एक परिमे और एक आपरिमे को भाग करेंगे आपस में यह आगे बीचे हो सकती है पहले परिमे भी आ सकती है पहले प्रिमे विया सकते है उससे कोई फरक ने पड़ेगा तो प्यारे बच्यों जब आप एक प्रिमे संख्याम का जोड करेंगे तो जो अंसर आएगा वह आप मैं किसी तरह से एक परिमे और एक एकप्रिमे संख्या का घटाव करोगे तो भी अंसर कैं आएगा एक परिमे संख्या ही आएगा कि किसी तरह से जब आप दो एक परिमे और एक परिमे संख्या की गुना करोगे तो भी अंसर क्या आएगा एक परिमे संख्या ही अंसर आएगा इसी तरह से जब एक परिमे संख्या को परिमे संख्या से बाग करो यहां पर हमारे पास परिमे संख्या निचे परिमे संख्या है उपर यह भी कर सकते हो पी बटार का सकते हो कोई फ़र्प ने बड़ता मतले हो एक एक परिमेशंख्या और एक परिमेशंख्य है जब इनकी भाग करो गया तो भी अंसर होगा हमारे पास आपरिमेशंख्या उनसर आएगा अगर निछे परिमेशंख्या पी तो वो पी जिरो नहीं बना चाहिए यह हर में तो एपरिवाशित हो जाएगा तो यह बात धान अपने हैं तो क्यारे बच्छो एक्साइज 1.5 के लिए जो बेसिक है उतको कंप्लूट करता हूँ अगर दो परिमे संख्याई हैं तो उनका जोड घटा गुना और भाग क्या होगा एक परिमे संख्याई होगा बस बटे में जो भाग की बात है तो बटे में जिरू ना हो इसी तरह से अगर दो एपरिमे संख्या लें तो उनका जोड घटा जोड घटा गुना और भाग कोई जरूरी नहीं है कि अपरील में संख्या यह सकता है और यहां पर गड़ बड़ कर्पते वक्त है बटे में अगर लेकिन अगर बटे में परिमे संख्या है तो उसका पी जो हम लेंगे वो जीरो नेड़ा चाहिए जीरो को छोड़कर होना चाहिए तो प्यारे बच्चों यह है हमारे पास एक्सराइज 1.5 के लिए बेसिक थैंक्यू वैरी बच्च